Hello everyone, welcome to my channel. So इस मंथली zodiac reading में हम Virgo यानी कि Kanya Rashi वाले लोगों के लिए देखेंगे कि ये जो उनका मंथ है वो कैसा रहेगा, कौन-कौन सी एनर्जीज आपके सराउंडिंग में रहेंगी। और ये रीडिंग जो है वो आपके sun, moon and rising sign के लिए है। और अगर आप उसे पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं तो सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हैं, आप एक बार उसे ज़रूर चेक कर लें। ओके, सो अब हम शफल कर लेते हैं कार्ड्स। Virgo Kanya Rashi. Okay, so we have Five of Cups, Nine of Cups. Hmm, satisfaction नहीं है आप लोगों की लाइफ में। Ten of Wands. यहाँ पे ऐसा है कि सिचुएशन जो मुझे नज़र आ रही है वो कुछ ऐसी सी है कि आपकी कोई एक बहुत स्ट्रॉन्ग विश है, जैसे कि आपका कोई ड्रीम जॉब हो सकती है या फिर कोई एक ऐसा सपना जो आपने बहुत टाइम से देखा है और कुछ ऐसी चीज़ें आपके साथ हुई हैं ना कि जैसे कि मैं कहूँ रुकावटें आ रही हैं बीच में, बहुत सारे मैं कहूँ ब्लॉकेजेस आ रहे हैं कि आप जो चीज़ें चाहते हो आपकी लाइफ में वो आपको मिल नहीं पा रही हैं। तो ये जुलाई का मंथ जो ऐसा है ना, आप काफ़ी, मैं देख रही हूँ काफ़ी सारी चीज़ों को आपकी लाइफ से कट करने वाले हो, काफ़ी सारी चीज़ों को आपकी लाइफ से निकालने वाले हो, क्योंकि आप स्ट्रांगली चाहते हो कि जो आपकी विश है वो पूरी हो। यहाँ पे टेन ऑफ वॉन्ड्स वाली एनर्जी है कि काफ़ी ज़्यादा एग्जॉस्ट हो चुके हो आप लोग, जैसे कि दूसरों के बारे में सोचते सोचते, दूसरों के लिए अच्छा करते करते। एंड ये मंथ की जो एनर्जीज है ना, कुछ स्टार्टिंग में तो ये जो मंथ है जब स्टार्ट होगा तो मुझे ऐसा लगता है आप लोग काफ़ी ज़्यादा जैसे डीमोटिवेटेड होंगे, परेशान होंगे, लेकिन जैसे जैसे ये मैं कहूँ धीरे धीरे आप आगे बढ़ेंगे इस मंथ में तो ऐसा लगता है जैसे कि एक अलग टाइप की एक एंथुजियाज्म आपके अंदर आने वाला है, एक अलग टाइप की आप एनर्जीज़ को फील करेंगे और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ जस्ट, अ, मैं कहूँ लग जाएंगे आपकी जो भी विश है, आप जैसे भी चीज़ को पूरा करना चाहते हो उसको करने में। यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स की एनर्जीज ऐसी है ना कि ये टाइम, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो और डिमोटिवेटेड हो तो आपसे कहा जा रहा है कि नहीं, जो कुछ चला गया है, जो कुछ आपने गंवाया है उस पर फोकस नहीं करिए, क्योंकि अभी भी इसके पास यहाँ पे ये दो कप्स हैं, यानी कि अभी भी होप्स बाकी हैं, अभी भी ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ें आपके हाथ से निकल गई हैं, आप अभी भी पूरा कर सकते हो अपनी विश को। यहाँ पे टेन ऑफ वॉन्ड्स वाली सिचुएशन है, बस यहाँ पे कहा जा रहा है कि आपको ना आपके काम करने के जो तरीके हैं उनमें बदलाव लाना पड़ेगा, थोड़े से उनमें आपको चेंजेस लाने पड़ेंगे। बहुत सारी चीज़ों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ना लें कि मैं ये भी कर रही हूँ, मैं ये भी कर रहा हूँ, कुछ भी। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपने काम को ना एक तो शेड्यूल से करें, प्रॉपर मैनेजमेंट से करें, और सारे काम आप नहीं कर सकते अकेले, सारी चीज़ें आप अकेले मैनेज नहीं कर सकते, यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है। तो थोड़ा सा ना अपना ख्याल रखने की आपको ज़रूरत है। आपकी हेल्थ का ख़ास तौर पे कहूँगी कि अपनी हेल्थ का ख्याल रखिएगा। सेक्रल चक्रा से रिलेटेड आपको कुछ ना कुछ इश्यूज़ हो सकते हैं, आपके स्टमक से रिलेटेड, आपके डाइजेशन से रिलेटेड, तो इन चीज़ों का थोड़ा सा मैं आपको कहूँगी कि अपना ख्याल रखिएगा। ओके ओके, सो मैं कुछ और कार्ड्स ले लेती हूँ। Virgo Kanya Rashi, मेरा Moon sign, मेरा Moon sign खुद भी Virgo ही है, तो देखते हैं यहाँ पे क्या है। एट ऑफ कप्स, यहाँ पे बहुत सारी कप्स की एनर्जीज हैं काफ़ी। Okay hmm knight of swords. Spiritually आपका ये मंथ बहुत, मैं कहूँ बहुत ज़्यादा एनर्जीज़ का अप्स एंड डाउन्स रहेगा, बहुत ज़्यादा एनर्जीज़ आपकी हाई एंड लो होगी इस मंथ। हम्म तो यहाँ पे क्योंकि एट ऑफ कप्स वाली सिचुएशन है, सो ये ऐसा है कि खुशी नहीं है आपकी लाइफ में, आप सेटिस्फाई नहीं हो चीज़ों से, जो भी चीज़ें चल रही हैं। लाइक यहाँ पे सिनेरियो ऐसा है ना कि अगर आपके सामने कोई बहुत बड़ी भी खुशी आ जाए, है ना, तो भी आप खुश नहीं हो पाते होंगे, तो भी आपको ऐसा लगता होगा कि मैं दिल से खुश नहीं हूँ, मुझे अंदर से खुशी नहीं मिल रही है। तो जैसे कि होती है ना स्पिरिचुअल अवेकनिंग से पहले का जो पीरियड होता है, जब एकदम जो सोल, सोल होती है वो अपने डार्क नाइट वाले एक दौर से गुजर रही होती है, तो यहाँ पे वो वाली कुछ चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं, जैसे कि अवेकनिंग से पहले वाला यहाँ पे समय है और दी Moon की यहाँ पे एनर्जी है, तो काफ़ी ज़्यादा मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग डिप्रेस्ड हो, काफ़ी ज़्यादा आप लोग परेशान हो। यहाँ पे भी इक्लिप्स आ रहा है, यहाँ पे भी इक्लिप्स आ रहा है। हम्म ये टाइम आपके लिए मैं एक बात बताऊं, काफ़ी मुश्किल रहने वाला है। मुश्किल के साथ मैं कहूँगी कि एनर्जीज़ में आप काफ़ी ज़्यादा हो सकता है ड्रेन फील करें, आप लोग काफ़ी इस मंथ लो फील करें, तो आपको यहाँ पे कहा जा रहा है कि पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। दूसरी चीज़, यहाँ पे बहुत ज़्यादा दूसरे लोगों की नहीं सुने। आपकी लाइफ में हो सकता है कि बहुत ज़्यादा मैनिपुलेटिव टाइप लोग हों कि आपको जल्दी मैनिपुलेट कर लेते हों और आप ऐसे हो कि इमोशंस में बह जाते हो, उनकी सुन लेते हो। तो यहाँ पे कहा जा रहा है अपने दिल की सुनिएगा, अपनी इंट्यूशन की सुनिएगा, अपनी सोल की सुनिएगा, बहुत ज़्यादा आपको लोगों की नहीं सुननी है। दूसरी चीज़, अगर आप लोग कुछ स्पिरिचुअल रूटीन फॉलो कर रहे हो, कुछ भी चीज़ कर रहे हो, तो देखो हर कोई जो दूसरा कर दूसरा बंदा कर रहा है या दूसरे लोग कर रहे हैं, आप सब कुछ ना करें। मुझे ऐसा लगता है कि आप ना मैं सब सा थोड़ा सा कर दे रहे हैं, आप आप कर बहुत सारी चीज़ें ट्राई रहे हैं, जैसे चक्रा मेडिटेशन करना, ये करना, वो करना, लेकिन चीज़ें ऐसा लगता है जैसे मैसअप हो जा रही हैं। एग्जैक्टली जिस वे में होनी चाहिए वो नहीं हो पा रही है, आपको जो प्रॉपर गाइडेंस मिलनी चाहिए वो नहीं कर रही है, आप लोग बहुत सारे एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। तो मैं आपसे कहूँगी कि आप एक मेडिटेशन के रूटीन को फॉलो करें, सुबह सुबह योगा करें, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स ना करें अपने ऊपर। नाइट ऑफ सॉर्ड्स के यहाँ पे नाइट ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जीज है यहाँ पे, तो चीज़ें काफ़ी जल्दी जल्दी आपकी लाइफ में चेंज होंगी और आपको ऐसा लगेगा कि ये वक्त कितनी जल्दी निकल गया। आपके लिए जो मंथ होगा ना जस्ट ऐसे यूँ निकलेगा। हाँ मुझे पता है कि आप परेशान हो, जब परेशान होते हैं तब ना समय धीरे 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 निकलता है। ऐसा हमें लगता है कि जब हम खुश होते हैं तब समय बहुत जल्दी निकल जाता है और जब हम परेशान होते हैं तब हमें इस समय ऐसा लगता है कि कितना स्लो हो गया है, किसी का वेट कर रहे होते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसी एनर्जीज हैं नाइट ऑफ सॉर्ड्स की कि ये मंथ आपके लिए बहुत ज़्यादा फास्ट रहेगा, बहुत ज़्यादा चेंजेस रैपिडली आपकी लाइफ में आपको देखने को मिलेंगे। और आपसे यहाँ पे आपके मन की पीस की बात कही जा रही है कि देखो सिचुएशन कुछ भी रहे, आपको आपके मन की मन की पीस आपको ढूंढनी है कि आपको पीस किस में मिलती है। अपनी हेल्थ का आपको खास तौर पे ख्याल रखना है। यहाँ पे हो सकता है कि आप लोग किसी टॉक्सिक रिलेशनशिप में रहे हो और उसके बाद का ये एक, मैं कहूँ उसके बाद का एक ये फेज़ आपकी लाइफ में चल रहा हो। हम्म हाइड्रेटेड रखिएगा आप लोग खुद को प्लीज़, और योगा मेडिटेशन ज़रूर करिएगा। आप, आपको एक बात मैं श्योर करूँ, आपकी जो भी विश है वो ज़रूर पूरी होगी। ये जस्ट मैं कहूँ जो भी चीज़ें हो रही हैं ना, ये डेस्टिनी में मैं कहूँ डेस्टाइन हो रही हैं आपके साथ, और आपको धीरे धीरे समझ में आएगा कि एग्जैक्टली ये सारी चीज़ें क्यों हो रही थी। ये टाइम मैं कहूँ सच में बुरा नहीं है आपके लिए, ये टाइम सच में बुरा नहीं है। बहुत कुछ आप चीज़ सीख रहे हो और आपको बाद में रियलाइज़ होगा, यकीन मानिए। कुछ और कार्ड्स ले लेती हूँ मैं आप लोग के लिए, क्या एडवाइस है Virgo Kanya Rashi, door to personal healing and happiness. तो यहाँ पे आपको कहा जा रहा है अपनी हीलिंग पर ध्यान दीजिए, खुद को हील आपको करना है। और इस मंथ ऐसा है ना कि आपके लिए डोर्स ओपन होंगे। आप जो गाइडेंस चाह रहे हो, आप लोग चाहते हो कि आपको जो प्रॉपर गाइडेंस मिले किसी भी चीज़ की, तो वो गाइडेंस मुझे ऐसा लगता है कि आप, आप मैनिफेस्ट कर रहे हो आपकी लाइफ में और आपको ज़रूर मिलेगी। यहाँ पे खुद को खुश रखिए। I know कि जब ऐसी सिचुएशन चल रही होती है तब मुश्किल होता है, आप लोग भी कहोगे कि मैम आप क्या कह रहे हो, कैसे रहें खुश, लेकिन रहिए। हम्म दुखी रहने से भी तो आपकी कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है ना, तो खुश रहिए। Healer of the ages, हम्म यहाँ पे हीलिंग का कार्ड है, यहाँ पे healer of the ages का कार्ड है। हो सकता है कि आप लोग किसी हीलर से कांटेक्ट करें, खुद की हीलिंग करवाएं, या फिर आप लोग हो सकता है कि रेकी वगैरह, साउंड हीलिंग, प्राणिक हीलिंग, कुछ इस टाइप की आप लोग हीलिंग सीखें। इस मंथ पॉसिबल है। और एक और चीज़ यहाँ पे जो मुझे नज़र आ रही है कि आप लोगों में ना बहुत ज़्यादा हीलिंग क्वालिटीज़ हैं कि लोग आपके सराउंडिंग में आके, आपके पास आके खुद को हील फील करते होंगे। तो एक आ, आपकी ग्रोथ हो रही है स्पिरिचुअल लेवल पे, आपकी बहुत अच्छे से ग्रोथ हो रही है, लेकिन मैं बताऊं आपको पता नहीं चल रहा है, आप समझ नहीं पा रहे हो कि एग्जैक्टली आपके साथ हो क्या रहा है।
आपको प्रॉपर गाइडेंस की नीड है, यहाँ पे यही कहूँगी आपसे। The garden and the gate, तो ये कार्ड कह रहा है अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो। ये जो चाबी है ना इस ताले की, इस जो लॉक की चाबी है वो आपके पास ही है, यानी कि सारी जो प्रॉब्लम्स हैं उनके सोल्यूशन आपके पास ही हैं। आपको जो ज़रूरत है उन्हें ढूँढने की, वो एक्शन लेने की उस डायरेक्शन में। ओके, यहाँ से और देख लेती हूँ क्या गाइडेंस है Virgo Kanya Rashi. The camel, know that you are worthy of love. तो ये कार्ड कह रहा है कि आप डिज़र्व करते हो लव। अभी आपके साथ कुछ बुरा हुआ है, कोई बुरी सिचुएशन हुई है, तो खुद को ऐसे नहीं समझने लगो कि आपकी लाइफ में प्यार नहीं है, आपको कभी ट्रू लव नहीं मिलेगा। यहाँ पे ये है कि भले ही इस टाइम पे आप अकेले हों, लेकिन एक रीज़न से हो। जब सही समय आएगा, जब अपना डिवाइन टाइमिंग आएगा, तब आपको आपका जो ट्रू लव है वो ज़रूर मिलेगा। अभी खुश रहिए, सेल्फ लव पे फोकस करिए। कभी भी ना खुद को ऐसे मतलब खुद पर डाउट मत करने लग जाइए कि हम ही में कोई कमी होगी, हम ही से गलती हो जाती है। No one is perfect, but just क्या होता है कि जब ट्रू लव होता है ना तो वो पर्सन हमारे लिए खुद ही परफेक्ट हो जाता है। जब हम ट्रू लव करते हैं तो उस पर्सन को ऐसे ही एक्सेप्ट करते हैं जैसे वो होते हैं। Okay, the wolf, connect with your pack and howl at the moon. बहुत सारे ऐसे लोग हैं आपकी लाइफ में ना जो आपको ड्रेन कर देते हैं। हो सकता है कि लड़ाई झगड़ा करना, आपको डिमोटिवेट कर देना, आपको ऐसे कह देना कि नहीं तुमसे तो ये होगा ही नहीं। यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपने पास्ट की एनर्जीज से आपको बाहर निकलना पड़ेगा। जो लोग आपकी लाइफ में ऐसे हैं आपको डिमोटिवेट कर देते हैं, आपको मैनिपुलेट कर देते हैं, उन लोगों से आपको दूरी बनानी होगी। यहाँ पे डिस्टेंस मेंटेन करने के लिए कहा जा रहा है और ये मंथ आपसे कह रहा है कि थोड़ी देर आप अकेले में रहें, थोड़ा टाइम आप खुद को डिवाइन से कनेक्ट करने में बिताएँ, क्योंकि यहाँ पे जो एनर्जीज हैं वो ऐसी हैं कि आपकी सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है कि खुद को डिवाइन से कनेक्ट करें, मेडिटेशन करें, अपनी हीलिंग करें। इसी के लिए तो ये सारी चीज़ें आपके साथ हो रही हैं ताकि आप इस वे में जा पाएँ थोड़ा सा ना। समझ रहे हो आप लोग मेरी बात को? आपके गोल्स, आपके टारगेट्स एकदम क्लियर रहने चाहिए। और अगर एक बार आपने ट्राई करा और आपसे कोई चीज़ नहीं हुई, फॉर एग्जांपल आपने कोई एग्ज़ाम दिया, आपका सिलेक्शन नहीं हो पाया, तो परेशान क्यों होते हो? दोबारा से मेहनत करो ना। ये थोड़ी ना कि आप लोग डीमोटिवेट होके बैठ जाओगे। ये जस्ट मैंने एग्जांपल दिया है, सिचुएशन कोई भी हो सकती है। Okay, so the butterfly, spread your beautiful wings and fly. <laughs> उड़ने के लिए आपसे कहा जा रहा है कि जस्ट अपने विंग्स को खोलिए, जो भी बाउंड्रीज में आप रहते थे, जो भी खुद को आपने बहुत ज़्यादा सफोकेटेड कर लिया था अपनी आसपास की एनर्जीज को, तो ये कह रहा है कि नहीं, थोड़ा सा नेचर में जाइए, जाइए, बाहर घूमिए फिरिए। आपकी लाइफ में ना एंजॉय होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपकी हैप्पीनेस भी मैटर करती है यहाँ पे, आप समझ रहे हो। तो जस्ट आपसे कहा जा रहा है कि थोड़ा सा रिलैक्स लीजिए। सबसे पहले मैं कहूँगी बहुत ज़्यादा काम करने से पहले ना थोड़ा सा एक बार और रिलैक्स ले लीजिए, अपने मन को शांत कर लीजिए और फिर वापस से काम में जुट जाइए। ओके, सो इस रीडिंग के लिए इतना ही। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। अपने कमेंट्स ज़रूर शेयर करिएगा मेरे साथ, और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक कर दें। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।